सब्सक्राइब कीजिए टेकनोलोजी गयांचल को और प्रेस कीजिए इस बैल आइकन को और नए वीडियो की जानकारी पाईए सबसे पहले अगर आप भी आटो लाइकर का यूज करते हैं अपने फेस्बूक पोस्ट के स्टेट आइस या फोटो या फिर वीडियो में लाइक बढ़ाने के लिए और कमेंट बढ़ाने के लिए तो ऐसे में ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्फुल होने वाला है तो आप इस वी कि भी आप यची में इस दो अपने फेस्बूक में बहुत से लोगों को देखा होगा जिनके फोटो वीडियो पे हजारो लाइक चामेंट या फीर में स्टेटेंस पर हजारो लाइक कोई वीडियो अप्रोड करते है तो अरि में बहुत से लाइक लिए लेकिन एसे में क्या यह तो किसी भी तरह का फोटो अच्छा नहीं डाला तब भी इनके फोटो में इतने सारे लाइक्स आखिर आ कहां से जाते हैं अगरको आपको नहीं आपको परम नहीं क्लिक लिक्रीज तो 아प अपण लिकन आपर इसी के जिसे यह हो आप को क्लिक कर ना जो पर दिया होता है तो जैसी आप जिख लिंक करते हैं कि लिए अगर पहले से लॉगई कर दख़ा है तो महां पर आपको एक दिखाई देगा या फिर आपने Facebook लॉगिन नहीं करा तो महां पर आपको एक दिखाई देगा तो जैसे आप लॉगिन करते हैं तो महां पर आपको एक दिखाई जाता है वह आपका नाम कुछ भी हो सकता है इंस्टाग्राम भी नाम हो सकता है, कुछ भी नाम हो सकता है, तो उस एप के नीचे आपको कुछ लिखा हुआ दिखाई देगा, जो कि बहुत कम लोग पढ़ते हैं, हाला कि वह पढ़ना बहुत जरूरी है, उसमें क्लियर लिखा होता है, कि जो भी आप आप इस्टॉल कर र आपका अकांट में किसी दूसरे के फोटो इडियो और स्टाइटर के लिए ऍटीर कर का लुदे इयूज करते हुट होंगे और उन्हें भी आपने शिखकश से Colombia करा के इस एपली कर आपक अपा और किसी दूसरे के पोउस्ट पोटो , जैश में खबॉस में पढ़ारे के ल दूसरे के photos, videos चा फिर photos को like करने के लिए use किया जा सकता है ऐसे में वह user जो auto liker को use कर रहा है तो अपने photos चाए किसी भी थरा का photos चाहे वह प्रहुत है अच्छी photos उसमें likes को बढ़ाने के लिए use कर सकते है ऐसे में जैसी do likes लेता है आपके पोस्त पोस्त पॉटो टियो इसे में गलत की या या इसके पास पर पर आपके मेसिज़स को या जो भी आप चैट कर रहे हैं वह पर रीट कर सकता है या फिर Auto Liker चाहे तो आपके Facebook अकाउंट में जितने भी फ्रेंड है उनके वाल पेज आके कुछ भी पोस्ट कर सकता है आपके ID से अगर आप देखें तो आप completely एक तरफ से unsafe है अगर आप किसी तरह का Auto Liker app अपने Facebook अकाउंट में add करते है तो या फिर उसको किसी तरह का permission देते है तो दोस्तों अब आप सोच रहेंगे यार हमने तो अपने Facebook अकाउंट में Auto Liker को install कर लिया यानि permission दे दिया है अब हम इससे कैस अपने Facebook अकाउंट में install किया यानि permission दिया है उस अपको डिलेट कर देना है उसके बाद Auto Liker के पास जो भी Auto Liker website है जिसको आपने permission दिया है उसके पास किसी भी तरह का control नहीं होगा जब आप उस अपको remove कर देंगे इसके लिए basically आपको क्या करना है Auto Liker permission को remove करने के लिए सब पर जैसे एक अपर आपको आपको अप्शिन दिखाय देगा जिसका नाम होगा Apps तो आपको इस पर क्लिक करना है जैसे आपको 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 वह सारे application दिखाय देंगे जिससे भी आपने link कर रखा या फिर जिसको भी आपने permission दे रखा है तो यहाँ पर आपको द्य तो यह नाम इसलिए रखा गया है ताकि कोई भी इसे डिलिट ना करें और हर कोई बेबकूब बन जाए ऐसे में जो मैंने और लाइकर यूज करा था तो इसका बेसिकली नाम था इंस्टाग्राम तो ऐसे में उसका नाम कुछ भी हो सकता है तो ऐसे में आपको ध्यान में रखना है जो नाम था है तो आपको क्या करना है यहां से सिंप्ली डिलेट कर देना है जैसे आप delete पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आपको remove का option दिखा देगा तो आपको remove पर क्लिक करना है जैसे आप remove पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद जो auto liker का permission वो remove हो जाएगा तो दोस्तो इस तरह यदि आप किसी भी तरह का Auto Liker यूज करते हैं तो ऐसे में आप अपने Facebook अकाउंट से बहुत आसाने से उस Auto Liker के Permission को रिमूव कर सकते हैं अगर आप उस अपको अपने Facebook अकाउंट से रिमूव कर देंगे तो ऐसे में आपका Facebook अकाउंट है और किस तरह काम करता है और किस तरह आप इससे बस सकते हैं अगर आप इस वीडियो के लिए ऐसे इतना ही आपको अगर आप की लिए हरु झाल जाते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉल्लो करें लिंक आपको वीडियो के दिस्क्रिप्शन पार्ट मिल जाएगा और अगर आप न्यू है और यह वीडियो पहली बार देख और आ आप मोरेचल का फेल में सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन पर दबाके नए वीडियो जिसकी लीटेश जानकर पासकते हैं तो दोस्तों मिलता हुमें आपको नेक्स वीडियो में तब तक कि लेकर बाई